इस संदेश को बार बार सूनिये जिस दिन हमारी मौत होती है हमारा पैसा बैंक में ही रह जाता है जब हम जिन्दा होते हैं तो हमें लगता है कि हमारे पास खर्च करने को परियाप धन नहीं है जब हम चले जाते हैं तब भी बहुत सारा धन बिना खर्च हुए बच जाता है एक चीनी बादसाह की कहानी सुनाता हूँ उस चीनी बादसाह की मौत हुई ओ अपनी बिध्वा के लिए बैंक में 1.9 मिलियन डॉलर छोड़ गया था बिध्वा ने जवान नौकर से शादी कर ली उस नौकर ने कहा मैं हमेशा सोचता था कि मैं अपने मालिक के लिए काम करता हूँ लेकिन अब समझ में आया कि ओ हमेशा मेरे लिए काम करता था इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि ज़्यादा जरूरी है कि अधिक धन अरजन के बजाए अधिक जिया जाए अच्छे वो स्वस्थ जीवन के लिए प्रयास किया जाए महंगे फोन के 70% फंक्शन आनुपयोगी रहते हैं महंगी कार की 70% गती का उपयोग नहीं होता आलिशान मकानों का 70% हिस्सा खाली रहता है पूरी आलमारी के 70% कपड़े पड़े रहते हैं पूरी जिन्दगी की कमाई का 70% दूसरों के उप्योग के लिए छूट जाता है 70% गुणों का उप्योग नहीं होता है तो 30% का पुर्ण उप्योग हम कैसे करें स्वस्थ होने पर भी हम निरंतर चकप कराएं प्यासे नौ होने पर भी अधिक पानी पियें जब भी संभव हो अपना आहंकार त्यागें शक्ति साली होने पर भी सरल बने रहें धानी नौ होने पर भी परिपोर्ण रहें बहतर जीवन जीने का तरीका इस प्रकार है प्रार्थना के वक्त अपने दिल को काबू में रखें खाना खाते समय पेट को काबू में रखें किसी के घर जाएं तो आँखों को काबू में रखें महफिल में जाएं तो जवान को काबू में रखें और पराया धन देखें तो लालच को अपने काबू में रखें आप अपनी नेकियों को भूल जाएं दूसरों की गलतियों को भूल जाएए अतीत के कड़वे संस मरणों को भूल जाएए आप दूसरों को नीचा दुखाना छोड़ दीजिए आप दूसरों की सफलता से जलना छोड़ दीजिए दूसरों के धन की चाह रखना छोड़ दीजिए दूसरों की चुगली करना छोड़ दीजे दूसरों की सफलता पर दुखी होना छोड़ दीजे आपको यह हसास होगा कि आपकी जिन्दगी बदल रही है यदि आपके फ्रीज में खाना है बदन पर कपड़े हैं घर के उपर छट है और सोने के लिए जगह है तो यकीन मानिए आप दुनिया के प्रचहतर प्रतिशत लोगों से ज़्यादा धनी है यदि आपके परस में पैसे हैं और आप पुछ चेंज के लिए कहीं भी जा सकते हैं जहां आप जाना चाहते हैं तो यकीन मानिये आप दुनिया के 18 प्रतीशत धनी लोगों में सामिल हैं यदि आप आज पुरणता स्वस्त होकर जीवित हैं तो आप उन लाखों लोगों की तूलना में खुश नशीम हैं जो इस हपते जी भी नौपाए जीवन के मायने दुखों की शिकायत करने में नहीं है बल्कि हमारे निर्माता को धन्यबाद करने के अन्य हजारों कारणों में हैं यदि आप मैसेज को वाकई पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं तो आप उन करोडों लोगों में खुश नशीम हैं जो देख नहीं सकते और पढ़ नहीं सकते अगर आपको यह संदेश बार-बार मिले तो परेशान होने की बजाए आपको खुश होना चाहिए धन्यबाद मैंने इस मैसेज को वीडियो में कनवर्ट करके आपको फॉर्वार्ट किया है और अब आपकी बारी है कि दूसरों की खुशी के लिए इस संदेश को अगरसारित करें इस स्वर आपकी रक्षा करें आप अपने जीवन का आनंद लें आप दूसरे के जीवन में खुशियां भरने का प्रयास करें धन्यबाद